तेरह नवंबर को समरावता में मतदान के दौरान जो हुआ उसको पूरे देश ने देखा। पहले मतदान का बहिष्कार हुआ तो उसके बाद एसडीएम अमित चौधरी को Naresh Meena द्वारा थप्पड़ मारने की गूंज पूरे राजस्थान में सुनाई दी। Naresh Meena को हिरासत में लिया गया और रात को जो पुलिस ने किया उसको भी पूरे देश ने देखा। गाड़ियां जलाई गई, लोगों को पीटा गया, घर में घुस घुस कर बर्बरता की गई। घटना इतनी बड़ी हो गई थी कि इसने पूरे देश का ध्यान अपनी ओर खींचा और देश के तमाम मीडिया की नजरों में सिर्फ समरावता गांव था। अब उस घटना को थमे दो दिन का समय हो गया है, लेकिन Naresh Meena की रिहाई की मांग लगातार जोर पकड़ रही है। राजस्थान के हर जिले में Naresh Meena को रिहा करने की मांग को लेकर आंदोलन किए जा रहे हैं, धरने दिए जा रहे हैं, कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा जा रहा है। तो इसी बीच समरावता की घटना पर ठंडे छींटे देने के लिए सरकार की ओर से kirodilalmeena और जवाहर सिंह बेड़म की नेतृत्व में जो प्रतिनिधिमंडल है समरावता गांव के, उनसे वार्ता भी हुई और इस वार्ता में निकल के आया कि इस पूरे मामले की जांच संभागीय आयुक्त से करवाई जाए। न्यायिक जांच के पक्ष में न तो kirodilalmeena नजर आए और न ही जवाहर सिंह बेड़म नजर आए। तो वहीं दूसरी ओर जब ये वार्ता चल रही थी, kirodilalmeena ने यह ऐलान कर दिया कि समरावता कांड की जांच संभागीय आयुक्त करेंगे। उसी दौरान प्रतिनिधिमंडल में शामिल एक ग्रामीण ये कहता है कि उनको न्यायिक जांच चाहिए, साथ ही दोषी कलेक्टर और एसपी को भी सस्पेंड करके उनकी गिरफ्तारी की जाए। अब यह घटना लगातार बढ़ती जा रही है। देखिए, sachinpilot बीते दिन जयपुर पहुंचे और जयपुर पहुंचते ही उन्होंने एक बड़ा बयान दिया कि समरावता घटना की जांच न्यायिक होनी चाहिए। संभागीय आयुक्त द्वारा यदि जांच करवाई जाती है तो एक अधिकारी की जांच एक अधिकारी करेगा तो नतीजा क्या होगा ये सबके सामने पहले से ही है। तो वहीं दूसरी ओर sachinpilot ने यह भी कहा है कि इस पूरे मामले की न्यायिक जांच हो, तो पूर्व मुख्यमंत्री ashokgehlot भी इस मामले की न्यायिक जांच के पक्ष में नजर आए। इसके साथ ही पीसीसी चीफ govindsinghdotasara भी इस पूरे मामले की न्यायिक जांच की मांग कर रहे हैं। लेकिन न्यायिक जांच के बीच, अ, जो मांग चल रही है उसके बीच Naresh Meena को रिहा करने की मांग अब सिर्फ सड़कों पर नजर आ रही है, न तो सरकार के स्तर पर और न विपक्ष के स्तर पर इस पर कोई बात कर रहा है। हालांकि kirodilalmeena ने आज भी समरावता गांव पहुंचकर ग्रामीणों से मुलाकात की, उनके हाल जाने, साथ ही सरकार के स्तर पर समरावता गांव के ग्रामीणों के लिए क्या किया जा रहा है, मुआवजे के लिए क्या किया जा रहा है, ये सब कुछ kirodilalmeena ने ग्रामीणों को बताया।
लेकिन न्यायिक जांच की जो मांग है वह लगातार उठ रही है। आपको बता दें कि समरावता गांव के अंदर जब ये उपद्रव हुआ था तो वह उपद्रव इतना भयानक था कि लोगों की रूह कांप गई। ऐसे में अब इस पूरे मामले को लेकर पक्ष और विपक्ष दोनों ही आमने सामने खड़े हैं। kirodilalmeena जहां इस पूरे मामले की जांच संभागीय आयुक्त से करवाने की बात कह रहे हैं, तो वहीं विपक्ष अब इस मामले की न्यायिक जांच के पक्ष में उतर चुका है। sachinpilot सीधा इस मामले को लेकर कह चुके हैं, सरकार को दो टूक चेतावनी दे चुके हैं कि इस मामले की न्यायिक जांच हो, क्योंकि न्यायिक जांच में ही सच्चाई और दोषियों के नाम सामने आएंगे। ऐसे में अब देखना होगा कि Naresh Meena कांड, जो इस समय पूरे देश में सबसे हॉट मुद्दा बना हुआ है, इस मामले में सरकार कौन सा फैसला लेती है। क्या संभागीय आयुक्त इस मामले की निष्पक्ष जांच करके पीड़ितों को न्याय दिला पाएंगे, या फिर न्यायिक जांच के प्लेटफॉर्म पे जाकर वो इस मामले की निष्पक्ष जांच कराएंगे, ये तो वक्त ही बताएगा। आप देखते रहिए The Nagari News. मैं हूं ललित वर्मा।